A very good morning students. Today we are going to start our chapter number 7 Rocks and Minerals. इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे बेटा रॉक्स के बारे में और मिनरल्स के बारे में। हमारा जो अर्थ का क्रस्ट है ये किससे बना हुआ है? ये बना हुआ है रॉक्स से। हमारे अर्थ में you all know that we are having four spheres. चार स्फीयर होते हैं। एक होता है atmosphere, biosphere, hydrosphere and lithosphere. And this lithosphere is made up of rocks. किससे बना हुआ है? रॉक्स से बना हुआ है। अगर आपने घर में देखेंगे तो ईंटें या tiles, they all are made up of rocks. So how these rocks are formed, how many types of rocks are there and what are their uses, that we are going to read in this chapter. So let's start it. Billions of years ago, when our earth was formed, it was a ball of hot gases. Yes, शुरू में बेटा कोई भी स्टोन नहीं थे, क्या था? हॉट गैसेस थी और मोल्टन मटेरियल्स था। मोल्टन आप जानते हैं किसे कहते हैं? ओके बच्चे, मोल्टन किसे कहते हैं? पिघले हुए मटेरियल्स को, जो पिघला हुआ होता है ना, लिक्विड फॉर्म में जो होता है उसे कहते हैं मॉल्टन मटेरियल्स। तो अर्थ पे क्या था? हॉट गैसेस और मॉल्टन मटेरियल्स। और धीरे धीरे जब ये कूल डाउन हुआ, जब ठंडा हुआ, तो क्या होता है, एक सॉलिड आउटर क्रस्ट फॉर्म हो गई। इसीलिए हमारी जो अर्थ के आउटर क्रस्ट है, it is made up of rocks. Okay, and rocks are made of small grains called minerals. और रॉक्स किससे बने होते हैं? मिनरल से बने होते हैं। अब एक छोटा सा था कि मैम पत्थर तो सारे एक जैसे होते हैं, तो आपने थ्री टाइप ऑफ रॉक्स क्यों बताए हैं कि अलग अलग होते हैं? बेटा थ्री टाइप ऑफ रॉक्स इसलिए होते हैं कि ये डिफाइन करते हैं कि किस तरह का मिनरल इनके अंदर है। Okay, so now let's start. We are going to read three types of rocks: igneous rock, sedimentary rocks and metamorphic rock. आप देख सकते हैं थ्री टाइप ऑफ रॉक्स आपके सामने, igneous, sedimentary and metamorphic. Rocks क्या क्या होता है बेटा? Rocks have been broken down by the force of nature like wind, rain, heat, ice and waves. Rocks किससे ब्रोक डाउन होती है? फोर्स ऑफ नेचर से। अगर आपके घर के बाहर कोई पत्थर अगर वहाँ पे है तो आप ये देखेंगे कि कुछ समय के बाद उस पत्थर में क्रैक आने शुरू हो जाते हैं। वो क्यों होता है? क्योंकि जो नेचर होता है लाइक विंड, रेन, हीट, जब उस पर इफेक्ट करते हैं ना, तो ये जो है ये ब्रोक डाउन होने शुरू हो जाते हैं। फिर ये एक नए तरह के रॉक्स बन जाते हैं हीट और प्रेशर के कारण। ये एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस होता है जिससे ओल्ड रॉक जो है न्यू वंस में चेंज होता है, उसे कहते हैं rock cycle. Now you can see igneous rocks weathering के बाद क्या किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? सेडिमेंट्री रॉक्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। और सेडिमेंट्री रॉक्स अगर if they are kept in and under the heat and pressure, they will convert into metamorphic rocks. Metamorphic rocks ही मेल्टिंग लावा के फॉर्म में दोबारा से इग्नियस रॉक के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये एक आपका रॉक साइकिल होता है। ये तीन तरह की रॉक्स आपस में कैसे चेंज करती हैं।
Now in the next part through this video we are going to read, we are going to learn how igneous rocks are formed. Now बेटा this is the earth crust और अर्थ क्रस्ट में आप जो देख रहे हो थ्री टाइप्स है ना, मेटामॉर्फिक रॉक ब्लू में है, सेडिमेंट्री येलो में और रेड में इग्नियस रॉक है। इग्नियस रॉक किस वर्ड से बन के मिला है? इग्निस। इग्निस का मीनिंग क्या होता है? फायर। क्या होता है? फायर का। उसे इग्निस को कहते हैं फायर, इसलिए इसको कहते हैं इग्नियस रॉक्स। आप ये देख रहे हैं बेटा, इट इज अ वॉल्केनो। ये एक वॉल्केनिक इरप्शन है। वॉल्केनिक इरप्शन में क्या होता है, जो मॉल्टन मटेरियल्स हैं वो अंदर से बाहर, जब प्रेशर के कारण बाहर निकलते हैं, कहते हैं ज्वालामुखी फटना, तो ज्वालामुखी ऐसे ही होता है। तो आप ये देख सकते हैं, ये जो आपका जो ये मॉल्टन मटेरियल है जो अर्थ के अंदर से आया है, दैट इज कॉल्ड मैग्मा। क्या है ये? मैग्मा है। और जब ये मैग्मा बाहर आ जाता है इस तरह से, आप देख रहे हैं जैसे ये वॉल्केनो अर्थ सरफेस पे जब ये आ जाता है तो इसको क्या कहा जाता है? Anyone knows? Yes, lava. It is known as lava. Earth के अंदर मैग्मा जब ये जैसे ही आउटर क्रस्ट में आए तो ये क्या बन गए? लावा। तो जब ये लावा धीरे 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 कूल डाउन होता है, ठीक है, अब मॉल्टन है, कुछ समय बाद कूल होगा, जब ये कूल हो जाता है इसको कहते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। दो तरह के रॉक्स होते हैं, एक होता है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स जो अर्थ सरफेस के बाहर कूल डाउन होता है, मॉल्टन मटेरियल बाहर गिरा और ये कूल डाउन हुआ, एक्सट्रूसिव। दूसरा होता है इंट्रूसिव। इंट्रूसिव किसे कहते हैं? जब अंदर ही जो है आपका मॉल्टन मटेरियल ठंडा हो जाता है। आप देख रहे हैं ये बाहर की तरफ जब आ रहा है ना, तो जो अर्थ जो अंदर क्रैक्स हैं उसमें कुछ मॉल्टन मटेरियल इकट्ठा हो जाता है जो अर्थ सरफेस के अंदर ही है। तो जब वो यहीं पे सॉइल के कारण, रॉक के कारण बीच में वहीं रुक जाता है, जब ये अपने आप ठंडा हो जाता है ना, जो अर्थ सरफेस के अंदर है, जब ये अंदर ही अंदर ठंडा हो जाता है तो इसको क्या कहते हैं बेटा? इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। क्या कहते हैं? Intrusive igneous rocks. So I hope you all have understood this process of igneous rocks. सबकी समझ में आ गया है? Okay, so it is known as intrusive igneous rocks. Now ये टाइप्स आपको two types of igneous rocks मैं आपको बता रही हूँ। एक है ग्रेनाइट। ग्रेनाइट ये होती है जब मैग्मा अंडरग्राउंड ही कूल हो जाता है। ओके, और ये किस लिए बनाते हैं? स्टैचूज बनाने के काम आता है और कंस्ट्रक्शन मटेरियल के लिए यूज आता है। That is called granite. Next is, what is it? Now the next one is pumice stone. ये एक पोरस होता है। पोरस का मतलब क्या होता है बेटा? जिसके अंदर छेद होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं ना पोर्स, पोर्स किसे कहते हैं? जो होल्स को कहते हैं, छेद को कहते हैं। आप देखते हैं स्टोन के अंदर जो है होल्स बने हुए हैं। ये बहुत ही लाइट वेट होता है।
ठीक है। और ये पोर्स जो है ये क्यों फॉर्म होते हैं? क्योंकि जब ये सॉलिडिफिकेशन होता है ना मैग्मा का, जब मैंने आपको बताया कि मैग्मा ठंडे होने पे सॉलिड फॉर्म में होता है, तो उस समय क्या होता है, जो गैसेस हैं वो इसके अंदर ट्रैप हो जाती हैं और बाद में ये गैस जब बाहर निकलती हैं तो ये करती हैं, एक अंदर एक पोर छोड़ जाती हैं, एक छेद छोड़ जाती हैं। पाउडर्ड प्यूमाइस को डेंटिस्ट जो है वो टीथ पॉलिशिंग के लिए यूज़ भी करते हैं। So I hope you all have understood igneous. Now let's come towards the sedimentary rocks. Second क्या है आपका? सेडिमेंट्री रॉक्स। अब हम देखें सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे बनते हैं। Now let's see. So what is it? Now you can see that natural process जैसे कि विंड, रेन, फ्लोइंग रिवर्स, ये क्या करते हैं सॉइल पार्टिकल्स को, सैंड को, डेड प्लांट्स को, जो प्लांट पेड़ पानी के अंदर गिर जाते हैं, ये क्या करते हैं, ये जैसे सैंड है, नाउ डेड प्लांट्स आप देख सकते हैं डेड प्लांट्स हैं इसमें, तो ये क्या करते हैं, ये नेचुरल प्रोसेस जो होते हैं, what they do, they just sediment, वो क्या करते हैं नीचे की तरफ जो भी एक सीड बेड है वहाँ पे जाके इकट्ठे हो जाते हैं। देखो आप देख रहे हो ये जो डेड प्लांट्स हैं ये सब एक के ऊपर एक इकट्ठे होते जाते हैं, एक के ऊपर एक जो है ये अंदर, तो ये कहते हैं डिपॉजिट होते जाते हैं। जैसे जैसे टाइम बीतता है ये सैंड, सॉइल, डेड प्लांट्स ये सब जो है डिपॉजिट होते जाते हैं, एक लेयर के ऊपर दूसरी लेयर जो है बनती रहती है, ठीक है। और इसे क्या कहते हैं लेयर्स ऑफ सेडिमेंट। इसको क्या कहा जाता है बेटा? लेयर्स ऑफ सेडिमेंट। और उसके बाद क्या होता है, जब ओवर टाइम जैसे टाइम बीत जाता है, it will take a lot of time, तो क्या होता है ये सेडिमेंट्री रॉक्स एक के ऊपर एक जब होता है तो प्रेशर होता है अंदर, हीट और एयर का प्रेशर है ना, तो उससे क्या होता है, उससे सेडिमेंट्री रॉक्स बनते हैं। आप देख रहे हो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं इस प्रोसेस को पूरा करने में। क्या होता है, जैसे एक के ऊपर एक लेयर जैसे जैसे डलती जाती है वैसे ही वैसे अंदर हीट एंड प्रेशर बढ़ता जाता है। तो जो अंदर जितने भी आपके मटेरियल्स होते हैं, जो डेड प्लांट्स हैं, सैंड है, वो धीरे धीरे सॉलिडिफिकेशन होकर किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स में। Understood? Now come to the next one. Now different type of sedimentary rocks. And अब मैं आपको four types of sedimentary rocks बताऊंगी। First one is shale. Shale कब फॉर्म होती है? जब क्ले, अलग अलग लेयर्स में बेटा इनके अलग अलग नेम्स होते हैं, क्ले और देन सैंड। तो दिस इज नाउ, तो जो पहला है shale, it will form when layers of clay are compress together under pressure. जब अंडर प्रेशर, जब क्ले की लेयर्स को कंप्रेस किया जाता है तो क्या बन जाता है, शेल। और ये क्यों यूज होता है? For making tiles and bricks. इससे क्या बनती है? टाइल्स बनती हैं। आपके घर में टाइल्स है ना, वो उससे बनती हैं। नेक्स्ट इज सैंडस्टोन। सैंडस्टोन का फॉर्म होता है जब लेयर्स ऑफ सैंड जो है कंप्रेस की जाती है, और ये किस लिए यूज होता है? As a construction material. Next is conglomerate. Conglomerate का फॉर्म होता है when layer of gravel mixed with sand and minerals. जब लेयर ऑफ ग्रेवल, जब ग्रेवल की जो लेयर है जो सैंड और मिनरल के साथ मिली हुई है, जब वो कंप्रेस होती है then conglomerate is formed. Last one is limestone. Limestone क्या है, लाइमस्टोन के अंदर एक मिनरल पाया जाता है विच इज कॉल्ड कैल्साइट, और इससे क्या होता है, एनिमल के शेल्स बनते हैं। कैल्साइट जो है एनिमल की शेल्फ से बना होता है। So now this is the topic for today. So read, uh, read all these topics from your book and thank you, have a nice day.